हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? और आज हम पढ़ रहे हैं मैथ क्लास एट का एक और चैप्टर अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल्स। तो तो फ्रेंड्स, अगर आपने इससे पहले हमारे मैथ सीरीज़ की वीडियोस नहीं देखे तो देख लीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम सबसे पहले शुरू करते हैं। आ, आप सब्सक्राइब नहीं नहीं करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा। और, और हम हर संडे आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फिर सबसे पहले quadrilateral समझने के लिए हमें शेप समझने पड़ेंगे। तो फिर शेप्स ऑब्जेक्ट का एक ऐसा फॉर्म है ये, या तो उसको आप उसके एक्सटर्नल बाउंड्री या आउटलाइन या फिर एक्सटर्नल सरफेस भी कह सकते हैं, as oppose to other properties such as colour, texture और मटेरियल कॉम्पोजिशन। तो ऐसे में फ्रेंड्स मैथमेटिक्स से बहुत सारे शेप्स होते हैं। नीचे कुछ एग्जांपल जैसे बस ये है प्लेन सरफेस, यहाँ पर यहाँ पर आपको कर्व्ड सरफेस, टेढ़ टेढ़ मेढ़, स्फीयर, कोन और सिलेंडर। तो ये, ये तो आप बचपन से पढ़ते आए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कर्व्स के बारे में। कर्व इज अ लाइन और outline which gradually deviates from being straight and for some and और ऑल ऑफ इट्स लेंथ। तो फ्रेंड्स कर्व एक ऐसी लाइन हो, होती है जो कि स्ट्रेट नहीं, नहीं चलती, या तो पूरी टेढ़ी होती है या थोड़ी आगे जाके टेढ़ी हो जाती है। तो फिर जो, जो सिंपल कर्व रह, रहता है वो, वो, वो अपने आप को, को क्रॉस नहीं, नहीं करता और ए, एक क्लोज्ड कर कर्व जो है वो उसके कोई एंड पॉइंट नहीं होते और वो एक पूरे कर्व को पूरे एरिया को एनक्लोज कर लेता है। अब हम देखते हैं friends curve type. Simple curve that is not close. तो फ्रेंड्स ये एक सिंपल कर्व जो कि क्लोज नहीं है, नॉट अ सिंपल कर्व। यहाँ, यहाँ पे वो ओवरलैप कर रहा है इसलिए वो सिंपल कर्व ही नहीं है। सिंपल क्लोज कर्व, ये सिंपल तो है, ओवरलैप तो नहीं कर रहा, ले-, लेकिन ये क्लोज हो चुका है। A close curve that is not simple. तो फ्रेंड्स ये, ये क्लोज्ड भी है और ओवरलैप भी कर रहा है, तो ये क्लोज कर्व है लेकिन सिंपल कर्व नहीं है। इंटीरियर एंड एक्सटीरियर। तो फ्रेंड्स एक क्लोज कर्व के अंदर का जो पार्ट रहता है, जो पोर्शन उसने कवर का कर लिया रखा है, वो उसको हम इंटीरियर ऑफ द कर्व कहते हैं। और, और वह पोर्शन जो कि क्लोज कर्व में नहीं है, यानी उसके बाहर है, उसको हम एक्सटीरियर कहते हैं। जैसे यहाँ, यहाँ पर देखिए जो ब्लू है वो इंटीरियर को दर्शा रहा है और, और यहाँ पे वाइट एक्सटीरियर को दर्शा रहा है।
यहाँ यहाँ पर फ्रेंड्स ब्लू एक्सटीरियर को दर्शा रहा है। तो फ्रेंड्स कर्व और शेप समझने के बाद अब हम बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक पॉलीगन्स की तरफ। तो फ्रेंड्स ये भी एक सिंपल क्लोज कर्व ही होता है जो कि लाइन सेगमेंट का ही बना होता है। इनमें कोई ऐसा जैसे आपने सर्कल में देखा ऐसा कोई कर्व कर्व नहीं होता, ऐसा कॉल्ड अ पॉलीगन। तो फ्रेंड्स साइड्स या फिर वर्टिसेस के आधार पर बहुत सारे पॉलीगन है, जैसे three vertices triangle, four vertices quadrilaterals, five vertices pentagon, six vertices hexagon and so on. Based on portion of diagonals in exteriors. तो फिर एक्सटीरियर में डायगोनल के आधार पे भी बहुत सारे दो टाइप्स है। Convex polygon, those which have no portion of their diagonals in exterior. तो फिर से कॉन्वेक्स को आप ऐसे याद कर सकते हैं, वो पूरी प्लेन है, लेकिन फ्रेंड्स कॉन्केव जो है उनका अपने डायगोनल का भी एक सरफेस उन्होंने कवर कर लिया रखा है। जैसे यहाँ पे उसने एक डायगोनल का भी एक सरफेस कवर कर लिया रखा है, वो उनमें एक केव टाइप की बनी हुई है, आप ऐसे यही याद कर सकते हैं। और, और कॉन्वेक्स में कोई भी केव नहीं है। Based on size of angle between vertices. तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं साइड्स और, और वर्टिसेस के बीच के एंगल के आधार पर कैसे करते हैं। रेगुलर पॉलीगन, तो फ्रेंड्स रेगुलर पॉलीगन जो रहता है वो, वो इक्वेंगुलर रहता है। ये टर्म का मतलब है कि किसी भी दो वर्टिसेस के बीच का एंगल इक्वल होगा और इक्विलेटरल रहता है, सारी साइड्स इक्वल होती है रेगुलर पॉलीगॉन। लेकिन इररेगुलर पॉलीगॉन में वो इक्वल इक्वेंगुलर हो सकते हैं, उसके सारे एंगल बराबर हो सकते हैं, ले, लेकिन उसको इक्विलेटरल नहीं होना चाहिए। जैसे इररेगुलर पॉलीगॉन का एक एग्जांपल हमें ट्रायंगल से मिलता है। अब हम देखते हैं diagonals. A diagonal is a line segment connected two non consecutive vertices, यानी दो, दो वो जो दूर दूर है उनको वो कनेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए एस और क्यू को डायगोनल कनेक्ट कर रहा है। अब हम देखते हैं angle sum property. For a polygon the sum of interior angle is always fixed regardless of the shape of polygon. तो फ्रेंड्स एक, एक पॉलीगन गन के लिए उसकी इंटीरियर एंगल्स के सम को हमेशा भी फिक्स कर दिया जा, जाता है, उसके शेप को ना ध्यान में रखते हुए। तो फ्रेंड्स इसका फॉर्मूला है N minus two into one eighty degree. तो फ्रेंड्स जहाँ पे एन जो है ना वो, वो number of sides of the polygon है। जै-, जैसे मैं आप आपको बताता हूँ, ट्रायंगल जो है उसमें तीन साइड्स है, तो, तो हम फॉर्मूला लगाएंगे N minus two into one eighty, three minus two into one eighty यानी वन एट्टी डिग्री आ गया। quadrilateral में चार है तो four, four minus two into one eighty तो थ्री सिक्सटी डिग्री ऐसे आ जाएगा। हाँ, अब मैं आपको प्रॉब्लम देखता हूँ, आपको क-, कमेंट्स में भी करना है। वैसे मैं यहाँ, यहाँ पर भी कर ही दे रहा हूँ। देखिए यहाँ, यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी सबका सम थ्री सिक्सटी डिग्री है ना, तो हम क्या करेंगे, इन सबको प्लस करेंगे तो 300 degree plus x equal to 360 degree, ऐसे में x equal to 60 degree निकल के आ जाएगा। होप आपसे भी ये क्वेश्चन बन गया होगा। अब फ्रेंड्स हम एक और प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ते हैं जो है एक्सटीरियर एंगल सम प्रॉपर्टी। तो फ्रेंड्स किसी भी पॉलीगन के लिए sum of exterior angles is always 360 degree of the number regardless of the number of sides of the polygon. तो फ्रेंड्स बाहर के सारे एक्सटीरियर एंगल्स का सम 360 डिग्री होगा, चाहे वो ट्रायंगल हो, रेक्टेंगल हो या फिर को, कोई भी पॉलीगन हो। The sum of angles in a linear pair, एक लाइन में एंगल बन रहे हैं तो वो 180 डिग्री के ही होंगे। Exterior angle x x degree equal to sum of opposite interior angle. Exterior angle का मतलब अपोजिट इंटीरियर एंगल्स का sum. Here the sum of interior angles x plus y will always equal to 180, जैसे मैंने आपको बनाया। Find x in the following figures. तो फ्रेंड्स यहाँ, यहाँ पर देखिए बाहर का दिया गया है लेकिन अंदर का भी दिया गया है। तो फिर हम देखेंगे ये दोनों लीनियर पेयर बना रहा है तो 125 degree plus m equal to 180 degree, क्योंकि लीनियर पेयर है ऐसे एम हमारा 55 डिग्री आ जाएगा। तो ऐसे में हम यहाँ का भी निकाल लेंगे, यहाँ से यहाँ, यहाँ से तो एम दू, दूसरा एम भी 55 डिग्री आ जाएगा। Since exterior angle sum of opposite interior angle, ऐसे में 55 और 55 को प्लस करेंगे तो एक और एक्सटीरियर एंगल हमारा निकल के आ जाएगा। अब एक और प्रॉब्लम है friends, find the measure of each exterior angle of a regular polygon, 9 sides 15 sides. तो फिर 9 साइड्स में सबसे पहले हमें एक ऐसे रेगुलर पॉलीगन का सम ऑफ एंगल्स निकालना पड़ेगा। तो हम वो वाला फॉर्मूला लगाएँगे n minus two into one eighty, यानी nine minus two seven into one eighty, तो seven into one one eighty हमारा 1260 डिग्री निकल के आ जाएगा। तो फिर sum of interior angles upon number of sides, जितनी साइड रहेगी सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स को उससे डिवाइड, डिवाइड कर देंगे तो 140 डिग्री आ जाएगा। और ह-, हर एक्सटीरियर एंगल को, हर एक्सटीरियर एंगल को निकालने के लिए 180 डिग्री से वन, 140 को माइनस कर देंगे तो फोर, 40 डिग्री इसमें आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अब हम बढ़ते हैं काइंड्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स की तरफ। Trapezium, it has a pair of sides which are parallel. तो, तो फ्रेंड्स इसके पास एक ऐसी पेयर ऑफ साइड्स होती है जो कि पैरेलल होती है। Kite, it is a diamond shaped quadrilateral with two distinct consecutive pair of sides of equal length. तो फ्रेंड्स ये इसमें दो डिस्टिंक्ट ऐसी पैर, ऐसी पेयर्स होते हैं लाइंस की जिनकी लेंथ इक्वल होती है। ये एक डायमंड शेप का होता है, आपको यहाँ पे दिखाई दे ही रहा होगा। अब हम देखते हैं first parallelogram. A parallelogram has two distinct consecutive pairs of parallel lights, parallel sides of equal length. इसमें सारी साइड्स पैरेलल होती हैं और सारी साइड्स इक्वल होती हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर एक डायग्राम ड्रॉ करके बताता हूँ। तो बस जैसे ये है हमारा, तो बस जैसे हमने मान लिया ए बी सी डी, तो बस यहाँ पे ए ए सी और, और, और बी डी ये दोनों अपोजिट साइड्स हो गए, और, और ए ए बी और सी डी ये दोनों भी अपोजिट साइड्स हो गए। Angle A angle C, angle C angle A और एंगल सी दोनों दोनों अपोजिट हो गए। और मैं दूसरे कलर से बताता हूँ, एंगल बी और एंगल डी ये ये दोनों भी अपोजिट हो गए। जैसे बस ए ए बी और बी सी ये यहाँ पे साइड साइड की एडजेसेंट साइड्स हो गई, और और ऐसे ये ये दोनों एडजेसेंट साइड्स हो गई। एंगल ए एंगल बी, तो फिर जो जो पास पास पे यहाँ पे यहाँ पे बहुत मैस हो गया था, इसलिए मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। जैसे हम ये quadrilateral बनाते हैं तो दोनों साथ साथ में जो एंगल होते हैं, मतलब ये ये दोनों हमारे एडजेसेंट एंगल्स हो गए। तो फ्रेंड्स अब हम दे, देखते हैं एक और problem. Draw a rough figure of a quadrilateral that is not a parallel but has exactly two opposite angle of equal measures. तो फ्रेंड्स हमें एक ऐसा रफ फिगर बना जो कि पैरेललोग्राम नहीं है, लेकिन उसके दो अपोजिट एंगल से इक्वल मेजर के। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एंगल ए और angle C one one hundred ten ten degree, तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, दो लाइंस इक्वल आपको दिखाई दे रहे हैं। तो, तो ये डायमंड शेप्ड भी है, तो ये इसको एक काइट होना चाहिए। अब हम देखते हैं first types of parallelogram. There are very various types of parallelogram which are listed below. तो फिर रोम्बस जो है वो एक काइट लाइक शेप्ड है, लेकिन having all sides of equal length and opposite sides are parallel to each other. तो फिर रोम्बस भी एक काइट लाइक शेप है, लेकिन उसके सारी साइड्स इक्वल लेंथ होती है। Diagonals of rhombus bisect each other at 90 degree. Rhombus में ऐसे होता है 90, 90 डिग्री में बाइसेक्शन होता है दोनों डायगोनल्स के बीच में। Angle A O D equal to angle C O D S A S congruency criterion. जैसे मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ, यहाँ पे उसके ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इसके अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं।
अब हम देखते हैं फर्स्ट रेक्टेंगल। तो फ्रेंड्स रेक्टेंगल को आप ऐसा भी कह सकते हो कि ए, एक स्क्वायर है उसके इक्वल एंगल्स है, opposite sides of the rectangle are of equal length और are parallel to each other. तो friends opposite sides of the rectangle जो उनकी लेंथ इक्वल होती है और वो ईच अदर से पैरेलल भी रहते हैं। Diagonals of rectangles are of equal length and bisect each other. Diagonal भी एक ही लेंथ के होते हैं और ए, एक दूसरे को काटते भी हैं। हम अब हम देखते हैं square. Square is a rectangle with equal sides, all sides of square are equal, opposite sides of parallel. तो फ्रेंड्स स्क्वायर जो है सारी साइड्स इक्वल होती है, साइड साइड्स पैरेलल होती है और सारे एंगल भी 90 डिग्री के होते हैं। अब हमको यहाँ पे एक्स वाई जेड निकालना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दे, देख लीजिए एंगल बी और एंगल सी जो है उनका 180 डिग्री, डिग्री आएगा क्योंकि पैरेललोग्राम में एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं। तो ऐसे में 100 degree plus X equal to यहाँ पे 180 डिग्री आ जाएगा, ऐसे x equal to 80 degree आ जाएगा। जेड जो है वो भी 80 डिग्री, 80 डिग्री आ जाएगा क्योंकि अपोजिट एंगल्स भी पैरेललोग्राम के इक्वल होते हैं और, और ऐसे हमारा वाई भी आ जाएगा क्योंकि अपोजिट एंगल्स पैरेललोग्राम के इक्वल होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई, थोड़ा बहुत भी समझ में आया हो तो हमें जरूर जरूर बताइएगा कि हम कौन सी चैप्टर से वीडियो बनाएं। Thank you very much, keep learning with Abhinav.